अमिताभ बच्चन की फिल्म डॉन का विलेन नारंग याद है? भूरी आंखों वाले खलनायक नारंग को पर्दे पर देखकर दर्शक भी दहल जाते थे। नारंग का वह दमदार किरदार एक्टर कमल कपूर ने निभाया था। उनका पूरा नाम कमल किशोर कपूर था। उन्होंने 40 और 50 के दशक में हीरो वाले रोल से हिंदी सिनेमा में अपने सफर की शुरुआत की थी, लेकिन 60 के दशक में वह विलेन बनकर स्टार बने थे। एक बार तो ऐसी स्थिति भी आ गई थी कि लगातार फ्लॉप होती फिल्मों के कारण कमल कपूर सड़क पर आ गए थे और उन्हें अपनी कार तक बेचनी पड़ गई थी। उस समय कमल कपूर ने फिल्मी पर्दे पर विलेन बनने का आखिरी दाव चलाया। कमल कपूर की भूरी आंखें हर किसी पर जादू सा कर देती थी। वह अपनी बातों और डायलॉग को आंखों से कहने का हुनर रखते थे। लेकिन 2 अगस्त 2010 को कमल कपूर इस दुनिया को अलविदा कह गए। कमल कपूर का राज कपूर और एक्ट्रेस सोनाली बेंद्रे के पति गोल्डी बहल के साथ खास रिश्ता रहा है। पृथ्वीराज कपूर कमल कपूर की मौसी के बेटे थे और इस नाते वह उनके पहले चचेरे भाई लगते थे। वह गोल्डी बहल के नाना भी थे। कमल कपूर के तीन बेटे और दो बेटियां हैं। 22 फरवरी 1920 को पेशावर में जन्मे कमल कपूर ने कभी सोचा भी नहीं था कि वह एक्टिंग की दुनिया में आएंगे। लाहौर से पढ़ाई लिखाई पूरी करने के बाद कमल कपूर ने बड़े भाई के पास सेंट्रल प्रोविंस जाने का फैसला कर लिया था। उनके बड़े भाई वहां एक पुलिस अधिकारी थे, लेकिन किस्मत कमल कपूर को मुंबई ले आई। तब वो बॉम्बे कहलाता था। यहाँ कमल कपूर के चचेरे भाई पृथ्वीराज कपूर पहले से ही फिल्मों और थिएटर की दुनिया में रंग जमा रहे थे। पृथ्वीराज कपूर ने कमल कपूर को फिल्मी दुनिया में कदम जमाने में बहुत मदद की। पृथ्वीराज कपूर ने जब पृथ्वी थिएटर की शुरुआत की तो उसके पहले नाटक में कमल कपूर को काम दिया। यह एक अंग्रेज का रोल था। यहीं से कमल कपूर की एक्टिंग में शुरुआत हुई। कमल कपूर ने 1946 में फिल्म दूर चले से फिल्मी पर्दे पर दुनिया में कदम रखा। इसके बाद वह फिल्म आग में राज कपूर के पिता के किरदार में दिखे। कमल कपूर ने करियर की शुरुआत में करीब 21 फिल्मों में हीरो का किरदार निभाया था, लेकिन उनमें से एक भी फिल्म नहीं चली। बताया जाता है कि कमल कपूर इससे निराश हो गए थे। कमल कपूर हीरो बनना चाहते थे, पर हीरो के रूप में फिल्म में उनकी पिट रही थी। वही कैरेक्टर रोल में उन्हें पसंद किया जा रहा था। आग में राज कपूर के पिता के रोल में कमल कपूर को खूब पसंद किया गया। कमल कपूर सपोर्टिंग किरदार करने को राजी नहीं थे और इस कारण उनका करियर डगमगा गया था। बाद में कमल कपूर ने 2004 में शिशिर कृष्ण शर्मा को दिए एक इंटरव्यू में बताया था। इस इंटरव्यू का जिक्र उन्होंने अपने बीते हुए दिन ब्लॉग पर भी किया था। कमल कपूर ने बताया था कि उनका करियर दिशाहीन हो गया था, कुछ समझ नहीं आ रहा था। जब फिल्में एक एक करके फ्लॉप होने लगी तो कमल कपूर ने खुद ही फिल्में बनाने का फैसला किया। साल उन्नीस सौ इक्यावन में कमल कपूर ने कश्मीर नाम से एक फिल्म बनाई, पर वो भी नहीं चली। इसके बाद उन्नीस सौ चौवन में कमल किशोर कपूर ने एक बार फिर हिम्मत बटोर कर खैबर नाम से फिल्म बनाई, पर यह फिल्म भी बुरी तरह फ्लॉप हो गई। कमल कपूर की हालत बहुत बुरी हो गई। कमल कपूर सड़क पर आ गए थे, यहाँ तक कि उन्हें अपनी कार तक बेचनी पड़ी। जहां पहले कमल कपूर को हीरो को काम करने के लिए वो ऐसे किरदार मिला करते थे, उनके साथ ही छोटे-मोटे रोल मिलना भी बंद हो गए। कमल कपूर ने बताया कि वह करीब नौ साल तक घर पर खाली बैठे रहे। जब कुछ नहीं सूझा तब कमल कपूर ने विलेन बनने का फैसला किया। सोचा कि शायद इससे कुछ बात बन जाए। इस तरह कमल कपूर ने साठ के दशक में फिल्मी पर्दे पर विलेन और खलनायक वाले किरदार करने शुरू कर दिए। खलनायक बनकर कमल कपूर चमक उठे। बतौर विलेन वह पहली बार उन्नीस सौ पैंसठ में आई फिल्म जौहर महमूद इन गोवा में नजर आए थे। इस फिल्म के बाद कमल कपूर के दिन फिर गए। फिल्म में वह एक अंग्रेज विलेन के किरदार में दिखे। इस फिल्म के बाद तो कमल कपूर के पास ढेरों फिल्म के ऑफर आने लग गए। तब उन्होंने हर तरह के छोटे बड़े किरदार किए और अपनी एक अलग पहचान बना ली। कमल कपूर ने कभी वकील तो कभी हीरो के दोस्त तो कभी बॉस, गुंडे और जज के छोटे-मोटे रोल भी किए। उन्होंने रागिनी से लेकर हुस्न बानो, वनमाला, श्यामा और गीता बाली जैसी हीरोइनों के साथ खूब काम किया। खलनायक बनने के बाद कमल कपूर की लोकप्रियता को डॉन के किरदार ने और बढ़ा दिया। कमल कपूर ने अमिताभ बच्चन के साथ फिल्म मर्द में भी काम किया। इस फिल्म में वह जनरल डायर के दमदार किरदार में दिखे थे। कमल कपूर ने उन्नीस सौ तिरानवे तक काम किया। उनकी आखिरी फिल्म थी जो कि उन्नीस सौ तिरानवे में ही आई थी, जख्मी रूह। उसके बाद उन्होंने फिल्मों को अलविदा कह दिया और दो हज़ार दस में इस दुनिया को भी छोड़ दिया। तो बॉलीवुड में आज के लिए इतना ही। हम फिर मिलेंगे बॉलीवुड की कोई अन्य दिलचस्प खबर या किस्सा लेकर। नमस्कार, तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए।